नमस्कार दोस्तों, Rakshit khanna के स्टैक में एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको एक printer का रिव्यू देने वाला हूँ। वायरलेस printer है ये, काफ़ी अच्छा printer है। अभी लिया है, लगभग ऐसे ही बावन से तिरपन हज़ार का ये printer आता है। इस printer का जो नाम है जो मैं आपको रिव्यू दे रहा हूँ ये है LaserJet Pro M F P M four two nine D W. जैसा कि आप देख रहे हैं HP का ये printer है। तो ये कैसे ये वर्क करता है तो ये मैं आपको इस video में समझाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। जो ये वाला printer है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये तीन चीज़ें करता है। एक तो है कॉपी, स्कैन भी करता है और दूसरा प्रिंट भी करता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो। तो ये नेटवर्क से भी आप इसे नेटवर्क से कनेक्ट कर सकते हो। लैन से कनेक्ट करने के बाद आप कंप्यूटर के थ्रू प्रिंट निकाल सकते हो। दूसरा, इसमें आप mobile से भी mobile से भी कनेक्ट करके आप डायरेक्ट वायरलेस के थ्रू आप प्रिंट निकाल सकते हो। तो मैं आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको कॉपी करके दिखाता हूँ, जो उसमें कॉपी का ऑप्शन आ रहा है। ये मैंने कॉपी लगा रखा है ऊपर, जैसा कि आप देख रहे हो। ये ऊपर भी लग जाएगा और चाहे तो आप नीचे यहाँ पे भी लगा सकते हो, जहाँ पे ये ग्लास दे रखा है, यहाँ से भी आप लगा के आप कॉपी कर सकते हो। तो फिलहाल मैंने इसे ऊपर रख रखा है। तो अब मैं यहाँ से डायरेक्ट कॉपी की कमांड दूंगा। मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पे लिखा है डॉक्यूमेंट करना है, आईडी करना है, मुझे डॉक्यूमेंट करना है। इसके लिए मुझे, मुझे वन साइडेड चाहिए सिर्फ, और मुझे कितनी कॉपी चाहिए, एक चाहिए, तो मैं यहाँ से कॉपी करूँगा। अब देखिए, अब ये कॉपी हो रहा है, ये पेज गया। अब ये देखिए, ये निकल के आ गया पेज जो मैंने ये निकाला। तो इस तरीके से आप कॉपी भी कर सकते हो। दूसरी चीज़, यहाँ से मैं बैक आऊँगा। अब मुझे स्कैन करना है, तो स्कैन के लिए भी मैं ये चाहे तो मैं नीचे रखूँगा या मैं ऊपर भी रख सकता हूँ। इससे मैंने अब नीचे रख दिया। अब मुझे स्कैन करने के लिए मुझे अपने सिस्टम पे आना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे सिस्टम पे आ गया। एक आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आपको जो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है वो HP LJ Pro, जो आपके printer का नेम है M four eight M four two nine, इसका आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है। तो एक बार अभी आप सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेंगे। लगभग ये 200 से ऊपर का सॉफ्टवेयर है, ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ, स्क्रीन पे आप देख रहे हो। ये वाला सॉफ्टवेयर है जो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। इसे आपको अपने कंप्यूटर पे इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद जो आप डायरेक्ट आप यहाँ से स्कैन की कमांड देंगे तो आपका स्कैन भी हो जाएगा। लगभग जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ टू सिक्सटी सेवन एम बी का ये सॉफ्टवेयर है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये, ये सॉफ्टवेयर मैंने खोल रखा है। अब इस सॉफ्टवेयर में मुझे क्या करना है, स्कैन करना है। तो या ऊपर ये पूछेगा आपको सेव एज पीडीएफ करना है या सेव एज जेपीजी करना है। अब मैं चाहता हूँ कि जो मैंने स्कैन का जो डॉक्यूमेंट है वो मेरा पीडीएफ में जाए, तो पीडीएफ मैंने कर दिया।
ये डॉक्यूमेंट है, यहाँ पे ये वन साइडेड एक ही साइड करना है मुझे ए फोर है डॉक्यूमेंट फीडर if loaded अब आपका डॉक्यूमेंट एक फीडर होता है, एक फ्लैट बेड होता है। तो मैंने जो किया है वो मैंने फ्लैट बेड किया है, यानी जो मैंने डॉक्यूमेंट अंदर रखा है वो वो उसका जो ऑप्शन है वो फ्लैट बेड है। अगर मैं ऊपर रखता डॉक्यूमेंट तो मैं वहाँ पे डॉक्यूमेंट फीडर करता, यानी मैं ऊपर लोड करूँगा फिर स्कैन होगा। तो मैंने फ्लैट बेड किया, यानी मैंने फ्लैट ग्लास पे रखा है, तो ये मैंने इस पर टिक कर लिया। अब ये मुझे टाइप के चाहिए, मुझे पीडीएफ चाहिए, तो मैं इसे यहाँ से अब स्कैन करूँगा। अब ये देखिए स्कैन हो रहा है। अब देखिए यहाँ पे ये स्कैन होके ये इमेज आ गई है। यहाँ से मैं इसे सीधा भी कर सकता हूँ, ये दो ऑप्शन आ रहे हैं, यहाँ से ये सीधा करिए, ये मैंने सीधा कर लिया। अब यहाँ से मैं इसकी ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट भी बढ़ा सकता हूँ कि मुझे कितनी करनी है, पीडीएफ में है, और यहाँ से मैं सेव कर दूँगा। अब ये मेरे से ऑप्शन पूछ रहा है कि आप इसे कहाँ सेव करना चाहते हैं, तो मैं चाहता हूँ ये सेव हो जाए डेस्कटॉप पे, और मैंने इसका नाम भी दे दूँगा स्कैन। अब ये पीडीएफ में जिस सेव होगा तो मैं ऐसे कर दूँगा सेव। तो अब देखिए ये सेव हो गया डेस्कटॉप पे स्कैन के नाम से। इसे मैं यहाँ से क्लोज़ कर दूँगा, इसे मिनिमाइज़ कर दूँगा और इसे भी मिनिमाइज़ कर दूँगा। तो यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं ऊपर ये जो आप देख रहे हो ये मेरा स्कैन हो गया। मैं इसे खोल के दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए। तो इस तरीके से आप स्कैन भी कर सकते हो। दूसरा, अगर आपको प्रिंट देना है तो प्रिंट भी मैं आपको सिस्टम पे करके दिखा देता हूँ। कोई भी मेरे को चाहिए, मुझे एजेंडा चाहिए तो मैं इसे खोल देता हूँ। मुझे प्रिंट चाहिए, इसे मैं ऐसे क्लोज कर देता हूँ। मुझे मान लीजिए इसका चाहिए तो मैं यहाँ से कंट्रोल पे करूँगा सिस्टम से। अब यहाँ पे दिखा रहा है, ये नेटवर्क दिखा रहा है, जो प्रिंटर का नाम दिखा रहा है। अगर जिसका नहीं आता तो यहाँ से वो चूज़ कर सकता है। तो मेरा पहले से ही चूज़ है, यहाँ मुझे एक चाहिए, करंट करूँगा और यहाँ से ओके कर दूँगा। तो अब आप देखेंगे यहाँ से, तो आप ये देखेंगे ये मेरा यहाँ से प्रिंटर की कमांड भी आ गई। तो इस तरीके से आप इसे आप photo copy, copy, scan, print कर सकते हैं। पहले आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड भी नहीं करते और आपको फिर भी स्कैन करना है कंप्यूटर से, तो इसके लिए मैं आपको सिंपल एक स्टेप बता रहा हूँ। पहले आप पेज को रख लीजिए, पेज मैंने नीचे ही रख रखा है, ये देखिए ये पेज मैंने इसके अंदर ही रख रखा है, मुझे स्कैन करना है। और आप चाहते हैं कि आपका सॉफ्टवेयर, आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं करना चाहते, आप इंटरनली कंप्यूटर के अंदर एक ऑप्शन होता है स्कैन का, आप उसके थ्रू भी कर सकते हो। अभी तो मैंने आपको सॉफ्टवेयर के थ्रू दिखाया था, आप डायरेक्ट आप कंप्यूटर के थ्रू भी कर सकते हो। यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको लिखना है स्कैन। तो अब यहाँ पे आपको सबसे ऊपर दिखा रहा होगा विंडो फैक्स एंड स्कैन, इस पर क्लिक कर देना है आपको। तो ये खुल गया आपका। यहाँ पे आपको ऊपर जाना है ऑप्शन न्यू स्कैन पे। यहाँ पे आपको ऑप्शन कौन सा है, अपना प्रिंटर सेलेक्ट करना है। तो ये है मेरे प्रिंटर, ये वाला, इसे मैं ओके कर दूंगा। अब आपको फ्लैट बेड करना है, क्या करना है, यहाँ पे भी वो आपको ऑप्शन पूछेगा कि आपने जो पेज है वो आपने नीचे रखा है या ऊपर रखा है। तो मैंने फ्लैट बेड रखा है। यहाँ से आप डॉक्यूमेंट भी कर सकते हो या फ़ोटो भी कर सकते हो, कोई बात नहीं, मैं फ़ोटो ही ले लेता हूँ, है वो डॉक्यूमेंट, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं। उसके बाद स्कैन करूँगा। तो अब देखिए ये स्कैन हो रहा है, ये आ गया, देखो ये स्कैन हो गया। आप इसे चाहे तो सेव कर सकते हो, मैं इसे सेव एज कर लेता हूँ, डेस्कटॉप पर ही कर लेता हूँ, स्कैन टू के नाम से। अब ये स्कैन हो गया, तो ये भी मेरा डेस्कटॉप पे आ गया जो स्कैन हुआ था, अभी दिखा रहा हूँ मैं आपको। माफ़ कीजिएगा थोड़ी वीडियो लंबी हो सकती है क्योंकि मुझे, और, लेकिन समझाने के लिए मुझे ऐसा करना पड़ रहा है। यहाँ से आप इसे आप रोटेट भी कर सकते हो इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं कि आप अगर आप सॉफ्टवेयर के थ्रू नहीं करते तो आप डायरेक्ट आप कंप्यूटर में पहले से रहता है फाइल एंड स्कैन, नीचे सर्च में ऑप्शन के लिए यहाँ पे टाइप कर लीजिए विंडो फैक्स एंड स्कैन। तो इस तरीके से भी आप स्कैन कर सकते हो। आपको इसे कनेक्ट करने मैं आपको दिखा भी देता हूँ उसमें क्या क्या ऑप्शन है। अच्छा प्रिंटर आप ले सकते हो, थोड़ा महंगा है लेकिन सारी चीज़ें करता है। यहाँ पे आप पेज रख सकते हो, ये ट्रे है, ट्रे वन, ये ट्रे सबसे नीचे वाली है जो वो ट्रे टू है, इसमें आप पेज रख सकते हो। ये पेज मैंने रख रखे हैं, इसे मैं इसे बंद कर देता हूँ। दूसरी ट्रे ऊपर भी रहती है, ट्रे वन, यहाँ पे लिखा है ट्रे वन, नीचे टू, तो ट्रे वन में भी आप पेज यहाँ पे लगा सकते हो। अगर आप ऊपर भी लगाना चाहते हो ऊपर भी लगा सकते हो, यहाँ पे लगाना है ट्रे टू में लगाना चाहते हो ट्रे टू में भी लगा सकते हो। यहाँ पे भी पेज लगा के आप प्रिंट निकाल सकते हो। दूसरा ये मैंने आपको बता दिया, आप अगर फोटो कॉपी वगैरह कुछ करते हो तो यहाँ पे आप पेज लगाते हो और यहाँ से आप कॉपी निकाल सकते हो। ऊपर भी पेज आप लगा सकते हो अगर आपको बार बार चीज़ें निकालनी है, कम से कम दस, दस से बारह पेज है या इससे ज़्यादा पेज है तो लगातार एक एक करके यहाँ पे लगाइए। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, मान लीजिए हमारे, मेरे पास ये दो पेज है, तो मैंने दो पेज यहाँ पे लगा दिए।
दो पेज तो यहाँ पे लिखा होगा डॉक्यूमेंट लोडेड। जैसे आप ऊपर पेज लगाएँगे तो डॉक्यूमेंट लोड आ जाएगा। उसके बाद मैं चाहता हूँ कि मुझे ये लगातार पेज चाहिए, कॉपी, तो मैं कॉपी पे क्लिक करूँगा। उसके बाद ये डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट पे क्लिक किया, ये पूछेगा आपको कितनी चाहिए, तो मुझे एक ही कॉपी चाहिए, तो अब मैं यहाँ से कॉपी कर दूँगा। आप देखेंगे पेज ये जा रहा है, ये एक गया, दो गए, ऐसे ये आ गया नीचे पेज, ये पेज आ गए मेरे पास दो। तो अब ऐसे अगर आपके पास ज़्यादा पेज है तो लगा आप ऊपर लगा सकते हो, जितने मर्जी आपको लगा के कॉपी निकाल सकते हो। यहाँ पे भी रख सकते हो अगर आपको कॉपी निकालना है, लेकिन ये सिंगल निकालेगा। यहीं से आपका स्कैन भी होता है, यहीं से आप कॉपी भी निकाल सकते हो। प्रिंट मैंने आपको निकाल के दिखा दिया था उसके थ्रू। अब ये कनेक्ट कैसे होता है मैं आपको बता रहा हूँ। हमारे यहाँ पे जो कनेक्ट हो रखा है ये लैन कनेक्ट हो रखा है। ये जो केबल लग रखी है जैसा मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये तो है मेन पावर की केबल जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये वाली, ये डायरेक्ट मेन पावर से कनेक्ट हो रही है नीचे जो प्लग में है। दूसरी जो ये वाली है ये नेटवर्क की है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये लैन से कनेक्ट हो रखा है, नेटवर्क से कनेक्ट कर रखा है ये प्रिंटर। चार पाँच यहाँ पे आपको चार पाँच कंप्यूटर दिख रहे होंगे, तो ये सब इसी प्रिंटर से कनेक्ट है इस केबल के थ्रू। नेटवर्क की केबल है ये, ये हमने लगा रखी है यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे लाइट जल रही होगी, आपको दिखा रही होगी, दिख रहा होगा। तो ये नेटवर्क की केबल है। अगर आप नेटवर्क पे नहीं चला सकते, आप अगर आपके पास सिंगल केबल यूएसबी केबल है तो वो आप एक प्रिंटर के साथ कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे जो आपको ऑप्शन दिख रहा है ये, यहाँ पे एक कनेक्ट करोगे और एक कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर लोगे। तो इस तरीके से आप सिंगल कंप्यूटर के साथ भी आप प्रिंट निकाल सकते हो। ये जो केबल लगा रखी है नेटवर्क केबल है, ताकि हम चार पांच कंप्यूटर को एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं, उसमें प्रिंट निकाल सकें। तो ये नेटवर्क की केबल लगा रखी है, तो इससे आप चार पांच कंप्यूटर में प्रिंट भी निकाल सकते हो, स्कैन भी कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन आता है, दूसरा ऑप्शन मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको आ, आ, मोबाइल से कनेक्ट करना हो, मैं आपको मोबाइल से भी प्रिंट करके दिखाऊंगा। तो इसमें आपको ऑप्शन क्या है, आपको अपना वाईफाई ऑन करना पड़ेगा, वाईफाई डायरेक्ट ऑन करना पड़ेगा। उसमें आपको, इसमें जो आपको ये जो दिए दे रखा है डायरेक्ट ई थ्री, जो इसमें आपको दिख रहा है ये direct E three H P M four nine D D J WiFi direct password, ये आपको अपने मोबाइल पे डालना पड़ेगा। और मोबाइल मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा अभी सेटिंग, आपको एक वीडियो बना के दूंगा, इसी में अटैच करके दूंगा, मोबाइल से ही बनाऊंगा मैं कैसे प्रिंट निकलता है। तो ये आपने देख लिया कि ये प्रिंटर में यही चीज़ है। अच्छा प्रिंटर है, आप ले लीजिए ये वाला प्रिंटर। इस प्रिंटर का मैंने आपको नाम भी बताया, LaserJet Pro M F P M four twenty nine D W. अच्छा प्रिंटर है। कार्ट्रिज भी बता देता हूँ, कार्ट्रिज इसमें कहाँ लगती है, कहाँ निकलती है।
कार्ट्रिज भी आप लगा सकते हो, निकाल सकते हो, जो भी आपको करना है। यहाँ पे एक बटन है, जैसा कि आप देख रहे हो, यहाँ पे एक बटन दे रखा है, आपको इस बटन को प्रेस करना है। जैसे ही आप बटन को प्रेस करोगे तो ये कार्ट्रिज का डोर खुल जाएगा। तो जो कार्ट्रिज है वो यहाँ पे प्लेस होती है, ये जो आप देख रहे हो ये कार्ट्रिज है जो मैंने निकाली। आपको हल्का सा ऐसे प्रेस करना है और ऐसे लगा देना है, ये इस तरीके से निकलती है। जो इसमें कार्ट्रिज लगती है ये सेवेंटी सेवन ए की लगती है, HP LaserJet print cartridge है ये, सेवेंटी सेवन ए लगेगी। तो आपको ऐसे निकालना है और काफ़ी टाइम चलती है ये। आपको इसे ऐसे फीड कर देना है। तो जैसे ही आप ये फीड कर दोगे, इसके बाद आप इसे बंद कर दोगे तो यहाँ पे इनिशियलाइज होगा, तो ये प्रिंटर इनिशियलाइज होगा और बिल्कुल ठीक चलेगा। तो इस तरीके से आप अपनी कार्ट्रिज भी निकाल सकते हो। अगर कोई पेज वगैरह फंस गया है तो नीचे से आप यहाँ से निकाल सकते हो पेज, इसे निकाल के पीछे पेज फंस गया तो उससे भी निकाल सकते हो, या फिर पीछे से भी यहाँ से भी निकाल सकते हो आप। जैसा कि आप देख रहे हो ये जो बॉक्स है, ये बॉक्स ऐसे निकल जाता है, ये पीछे का है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये ऐसे बॉक्स में पेज आप अगर फंस जाता है यहाँ पे तो यहाँ से भी आप पेज निकाल सकते हो। अगर आपका पेज फंस गया है या प्रिंट नहीं आ रहा है तो इस तरीके से आप यहाँ से भी निकाल सकते हो। तो प्रिंटर ये अच्छा है, आप ले सकते हो इस प्रिंटर को, कोई दिक्कत नहीं है। जो मैंने आपको रिव्यू रिव्यू दिया इसका। वायरलेस पे चलता है ये, कोई तार तूर लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फोर चार कंप्यूटर के साथ प्रिंट निकाल रहे हो तो एक नेटवर्क केबल है उसके साथ अटैच कर दीजिए। अगर सिंगल कंप्यूटर के साथ निकालना है तो पीछे एक वायर आती है, उससे आप कंप्यूटर का एक कंप्यूटर पे कनेक्ट कीजिए और एक प्रिंटर पे यहाँ से कनेक्ट करिए। ये यहाँ कनेक्ट होएगी जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये नेटवर्क की मैंने आपको पहले ही दिखा दी है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। अब मैं मोबाइल के थ्रू दिखा रहा हूँ कि मोबाइल से कैसे कमांड दे के आप प्रिंट निकाल सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं मोबाइल कैसे आप मोबाइल से कैसे प्रिंट निकालना है वायरलेस। दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप मोबाइल से आपको कैसे प्रिंट निकालना है। तो इसके लिए आपको प्रिंटर में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है एच पी स्मार्ट। आपको गूगल प्ले स्टोर से वो डाउनलोड करना है। अगर आपका एच पी का प्रिंटर है तो आपको एच पी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। मैं यहाँ से करूँगा एच पी स्मार्ट। एक तो आपको ये डाउनलोड कर लीजिए, ये आपको डाउनलोड करना है, ठीक है।
गूगल प्ले स्टोर से ही आपको डाउनलोड करना है। एक एच पी स्मार्ट, मैंने तो दो तीन कर रखी है। एक एच पी स्मार्ट प्रिंटर ये तो मैंने कर ही ली है। एक ये भी कर लीजिए आप, H P print service plugin. आपको दो एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है, H P print service plugin download कर लीजिए और एक एच पी स्मार्ट कर लीजिए। तो जैसे ही आप इंस्टॉल कर लोगे ये एप्लीकेशन, पहले ये आप इंस्टॉल कर लीजिए, उसके बाद आपको वाईफाई कनेक्ट करना है। जो आपका वाईफाई है ये ऑन होना चाहिए। तो जैसे ही आपका ऑन होगा तो आपको मैं अभी दिखाऊंगा कि ये प्रिंटर के साथ कैसे कनेक्ट होगा। इसे आपको ऑन करना है। तो जैसे ही आप ये कनेक्ट कर लेंगे वाईफाई, ये है मेरा प्रिंटर, मैं आपको दिखा भी रहा हूँ स्क्रीन पे। इस प्रिंटर के साथ मुझे कनेक्ट करना है। तो मैंने अपना वाईफाई मैंने ऑन कर लिया। अब देखिए, अब यहाँ पे मेरा सबसे ऊपर भी लिखा रहा है सक्सेसफुली डिवाइस कनेक्टेड। मेरा यहाँ पे अभी आया था, जैसे ही मैंने कनेक्ट किया था तो यहाँ पे आया था सक्सेसफुली कनेक्टेड। तो मैं वाईफाई पे आया था, वाईफाई मेरा कनेक्ट हो गया प्रिंटर के साथ। आप ऊपर भी देख पा रहे होंगे, मैं दिखा रहा हूँ आपको कौन सा वाईफाई है वो। ये है डायरेक्ट ई थ्री। अब मैं आपको नाम पढ़ लीजिए आप, direct E three H P M four two nine D W L J. ये मेरा पूरा प्रिंटर का नेम है। और मेरा इस वाले जो प्रिंटर है, मैं आपको पहले इसमें दिखा रहा हूँ, ये मेरा कनेक्ट हो चुका है प्रिंटर के साथ। अब मैं आप दिखाऊँ, जो आप इसमें देख रहे हो, अब आप नीचे देखोगे जो मेरा जो सबसे ऊपर वाला है, जो ऊपर दिखा रहा हूँ आईपी एड्रेस, ये तो नेटवर्क का आईपी एड्रेस है जो मैंने नेटवर्क लगा रखा है, नेटवर्क केबल। मतलब इस आईपी एड्रेस के थ्रू आप प्रिंट निकाल सकते हो। इस प्रिंटर का आईपी एड्रेस है ये ten point two five one point zero. उसके बाद जो मैं फ़ोन से निकाल रहा हूँ वाईफाई डायरेक्ट के थ्रू या फिर वाईफाई के थ्रू निकाल रहा हूँ, तो मेरा वाईफाई डायरेक्ट का जो पासवर्ड है वो है ये, जो आपको दिखा रहा होगा direct E three H P. तो ये मेरा फ़ोन के साथ कनेक्ट हुआ है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसा कि आप देख भी पा रहे होंगे, वाईफाई इस जो प्रिंटर का वाईफाई डायरेक्ट की डिटेल है ये, ये नाम भी आ रहा है। और नीचे वाईफाई डायरेक्ट का जो पासवर्ड है ये भी मैंने अपने फ़ोन में डाल रखा है सिक्स सेवन सेवन। और इसमें आपको जितने आपने फ़ोन के साथ कनेक्ट कर रखा होगा ये प्रिंटर, तो आपको दिखाएगा number of devices are connected. तो मेरा अभी मैंने फ़ोन के साथ कनेक्ट कर रखा है तो मेरा एक कनेक्ट है, तो यानी ये वाला पासवर्ड डाल के मैंने अपना कनेक्ट कर रखा है। ये तो हो गई इसकी सेटिंग। अब प्रिंट कैसे निकालना है तो, तो मैं आपको इसके लिए मैं आया था, जैसे मैंने आपको दिखाया मेरा जो कनेक्ट हुआ था वो मेरा वाईफाई डायरेक्ट यहाँ से कनेक्ट हुआ था, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये कनेक्टेड दिखा रहा है। ये सब इसकी सेटिंग है जो मैंने मैंने पासवर्ड डाल के इसे ऐड कर लिया। अब मुझे प्रिंट निकालना है तो उसके लिए मुझे कहाँ जाऊँगा? अगर आपके पास मान लीजिए मेरे पास कोई डॉक्यूमेंट है, जैसे मान लीजिए मुझे इसका प्रिंट निकालना है, ठीक है, तो यहाँ से मैं तीन डॉट पे आऊँगा, यहाँ से मैं नीचे शेयर करूँगा, शेयर पे जाके जो मैंने सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर रखा है एच पी प्रिंट का, उस पर मैं करूँगा। यहाँ पे दिखा रहा है राइट हैंड साइड पे H P print service plugin, मैं इस पर क्लिक करूँगा। तो जैसे ही आप प्रोसेस करोगे तो यहाँ पे आपको प्रिंटर का नाम दिखाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब देखिए ये इमेज आ गई। अब डायरेक्ट मैं देखो कमांड दूंगा, डायरेक्ट कमांड दूंगा तो ये प्रिंटर के थ्रू आ जाएगा। अब ये जो वहाँ पे प्रिंट आ रहा है आपसे ऑप्शन लेआउट पूछ सकता है कि लेआउट क्या करना है आपको। ये मुझे डिफ़ॉल्ट ही रखना है, मुझे ब्लैक एंड वाइट निकालना है क्योंकि ये कलर जो प्रिंटर है ये ब्लैक एंड वाइट प्रिंटर है। पेपर साइज मुझे लेटर करना है, क्या करना है वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो। मैं चाहता हूँ मैं लेटर ही करूँ। उसके बाद यहाँ से जो ऊपर कमांड है आप यहाँ से प्रिंट की दे दूँगा मैं। कॉपीज़ आपको कितनी निकालनी है, मुझे एक ही निकालनी है तो एक ही ठीक है। यहाँ से मैं प्रिंटर की कमांड दे रहा हूँ, देखिए ये दे दी मैंने। अब ये देखिए स्क्रीन पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए ये प्रिंट आ गया है। मैं आपको पेज भी दिखा रहा हूँ, ये ये आप देख सकते हो जो मैंने निकाला पेज, कितना क्लियर प्रिंट है इसका, ब्लैक एंड वाइट बिल्कुल बढ़िया दिख रहा है ये। तो इस तरीके से आप वायरलेस प्रिंटर कर सकते हो, वायरलेस प्रिंटिंग कर सकते हो अपने मोबाइल के थ्रू। कुछ भी निकाल सकते हो, आपको जितने पेज चाहिए ये सब चीज़ आप निकाल सकते हो इसके थ्रू। तो आपको मैंने दो सॉफ्टवेयर बताया, एच पी प्रिंट सेटअप और एक एच पी स्मार्ट। ये दोनों आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, आसानी से आप मोबाइल प्रिंटिंग कर सकते हो जितने भी पेज की। ये आपका प्रिंटर का नाम भी आ जाएगा, इसमें आप सारी चीज़ें सकते हो, कैमरा स्कैन सब चीज़ आप एक्सेस कर सकते हो। कोई डॉक्यूमेंट स्कैन करना है ये भी मैं देख लेता हूँ करके। ये मैंने क्लिक कर लिया, प्रोसेसिंग करी, यहाँ से मुझे नेक्स्ट किया, अब ये जो मैंने यहाँ से मोबाइल प्रिंट भी कर सकता हूँ, यहाँ से मैं प्रिंट भी दे सकता हूँ। मैं इस सॉफ्टवेयर के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। यहाँ से मुझे प्रिंट करना है तो मैंने जो अभी फ़ोटो खींची, ये मैंने अभी फ़ोटो खींची है, इसे भी मैं डायरेक्ट प्रिंट कर सकता हूँ। तो ये भी आपको एक अच्छा ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप इस एच पी स्मार्ट के अंदर जैसे ही आपका एक बार कनेक्ट हो गया, देखो ऊपर कनेक्ट का आ रहा है, वाईफाई का एक बना कि आपका प्रिंटर कनेक्ट हो सकता है। उसके बाद आप यहाँ से कैमरा स्कैन कर सकते हो। कैमरे से हमने कोई फ़ोटो खींची, मान लीजिए मैं इस, इसकी फ़ोटो खींचता हूँ, इसकी मैंने फ़ोटो खींच ली और ये मुझे प्रिंट करना है। तो यहाँ से मैं प्रिंट पे जाऊँगा, यहाँ से मैं प्रिंट दे दूँगा। तो आप देखेंगे यहाँ से प्रिंट ये ईज़िली आ गया। ये देखिए। तो इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन के थ्रू सब कुछ काम कर सकते हो। अगर आपका ये प्रिंटर कनेक्ट है, आपको फ़ोटोज़ प्रिंट करनी है, कुछ भी करना है, पीडीएफ फ़ोटो करनी है, ये तो पासवर्ड प्रोटेक्टेड पीडीएफ है, फ़ोटोज़ आपको करनी है, आप कुछ भी कर सकते हो प्रिंट, जैसा मैंने आपको दिखाया। इस सॉफ्टवेयर अंदर वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। कॉपी करनी है आपको कोई चीज़, मूव इमेज, मान लीजिए ये मुझे करना है कॉपी, लेटर है, क्या चीज़ है, कितनी कॉपी चाहिए, स्टार्ट कलर ब्लैक, स्टार्ट ब्लैक, किसमें चाहिए आपको, ये सब आपको इस प्रिंटर के थ्रू निकल जाएगा। ये देखिए, अब ये देखिए, ये फिर आ गई फ़ोटो। ये देखिए, ये देख रहे हो, अभी जो मैंने फ़ोटो खींची थी उसका भी प्रिंट आ गया। तो काफ़ी अच्छा प्रिंटर है ये। सब कुछ आपको आप एक मोबाइल के थ्रू, आप एक एप्लीकेशन के थ्रू आप सब काम बैठे कर सकते हो wirelessly. तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। माफ़ी चाहता हूँ थोड़ा वीडियो लंबा हो गया, लेकिन समझाने के लिए मुझे ऐसा करना पड़ा। कोई भी दिक्कत आती है कनेक्टिंग से प्रॉब्लम तो डायरेक्ट आप मेरे को comment करें। इस प्रिंटर के रिगार्डिंग कुछ भी चीज़ पूछना हो तो आप डायरेक्ट आप मेरे को comment कर सकते हो, कॉल भी कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.